10th class आपके एग्ज़ाम्स बिल्कुल पास आ गया है साइंस का, तो आप लोगों को अब कमर कस लेनी चाहिए, ठीक है ना। एनीवेज खैर we were doing the sample papers, uh, 16, जिसमें हम लोगों ने 20 क्वेश्चंस करे थे। ट्वेंटियथ क्वेश्चन मैंने आपको बोला था मैं आपको दोबारा एक्सप्लेन, मतलब एक्सप्लेन करूँगी ढंग से, मैंने क्या, मैंने नहीं करा था। तो ट्वेंटियथ क्वेश्चन लेते हैं, स्टार्ट करते हैं class 10th sample paper 16 20 onwards. Okay, तो what is the frequency of red colour of wavelength 8000 angstrom, मतलब हमें फ्रिक्वेंसी निकालनी है जिसकी हमें रेड कलर की, जिसकी वेवलेंथ हम लोगों को दी हुई है। वेवलेंथ मतलब लैम्डा, फ्रीक्वेंसी मतलब जो न्यू से हम करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हमारा जो, अ, फॉर्मूला आ जाएगा वो ये आ जाएगा कि आप लोगों को, अ, मालूम है सी, सी अपॉन लैम्डा। सी जो होती है वो हमारी होती है velocity of light three into ten raised power eight metre per second, ठीक है। अपॉन 8000 एंगस्ट्रॉम दिया है तो 8000 को हम ten raise to the power minus ten से मल्टीप्लाई करेंगे कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा three by eight into ten raise power eight तो दिया ही हुआ है। जब ये माइनस पावर ऊपर आ जाएगी तो ये यहाँ पे ऐड हो जाएगी और ये जो 3 ज़ीरो हैं वो सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा थ्री पॉइंट मतलब zero point three seven five into ten raise power पंद्रह, ठीक है। और एक हम पॉइंट यहाँ पर लेंगे तो हमारा जाएगा three point seven five into ten raise power fourteen, जो हमारा फर्स्ट ऑप्शन है, ठीक है। तो ये हमारा हो जाएगा। सेकेंड, फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty first question. Uh, twenty first question हमारा है कि the refractive index of glass is three by two, the velocity of light in glasses. Refractive index, uh, जो है हम लोगों को, मतलब जो न्यू ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का सिंबल ये होता है, ठीक है ना। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें ग्लास का कितना दिया हुआ है, थ्री बाई टू दिया हुआ है, और हम लोगों को वेलोसिटी निकालनी है। वेलोसिटी मतलब हम लोगों को, अ, वेग निकालना है, ठीक है ना। तो उसका जो ये फॉर्मूला होता है ये होता है, अ, three into ten raised power eight, आपको मालूम है लाइट की वेलोसिटी है। अब वो हमें ग्लास की निकालनी है और ये इसकी वैल्यू हमें थ्री बाई टू दी हुई है, ठीक है। तो अगर हम इन दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा three x is equal to three into ten raised power eight by two, three x is equal to three sorry into two, ठीक है। और एक्स निकालेंगे तो ये 3 नीचे आ जाएगा, ये 3 से 3 कट जाएगा, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा two into ten raised power eight metre per second, जो हमारा सेकेंड ऑप्शन है, ठीक है। तो हमारा ये आ जाएगा second option will be right. Now next question है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड।
ट्वेंटी सेकेंड में हमें ये बताया गया है कि जो एक ऑब्जेक्ट है वो एक एफ बाई टू डिस्टेंस पे कॉन्वेक्स लेंस के कॉन्वेक्स लेंस का जो एक ऑब्जेक्ट है उसका जो डिस्टेंस है उसमें हमें एफ बाई टू दिया गया है, ठीक है, और जिसकी फोकल लेंथ एफ है, मतलब जो उसकी फोकल दूरी है वो क्या है, एफ है, और जो ऑब्जेक्ट है मतलब जो वस्तु है वो उसका जो डिस्टेंस है वो एफ बाई टू है। तो हमें इसका डिस्टेंस निकालना है इमेज का। देखो सबसे पहली बात ये कि कॉन्वेक्स लेंस है तो इसका आंसर हमेशा माइनस में होगा, ठीक है, तो आपको और कुछ देखने की ज़रूरत ही नहीं है, सीधा आप माइनस लिखो, ठीक है। ट्रिक ही है, मतलब ये ध्यान करने वाली चीज़ें हैं, तो इससे हमारा आंसर फास्ट भी होता है और हम लोगों को कोई डाउट भी नहीं रहता। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड है हमारा, कॉन्वेक्स लेंस है, कॉन्वेक्स लेंस दिया हुआ है जिसकी फोकल दूरी पच्चीस सेंटीमीटर है और कॉन्केव लेंस दिया हुआ है जिसकी फोकल दूरी दस सेंटीमीटर है। तो हमने इसकी पावर निकालनी है, शक्ति निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो ये कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ है उसको हम पहले पच्चीस सेंटीमीटर को चेंज करेंगे, ये हमारा हो जाएगा one by zero point two five dioptre में, ठीक है। तो ये हमारा आ जाएगा फोर डी, और फिर हम दूसरी को चेंज करेंगे कॉन्केव लेंथ की, तो वो आ जाएगी one by minus zero point one, क्योंकि कॉन्केव मिरर है, ठीक है। तो ये हमारा आ जाएगा माइनस टेन डायोप्टर, ओके। अब हमें मालूम है कि पावर का जो फॉर्मूला होता है P one plus P two होता है, तो बस फोर माइनस टेन हमारा आंसर सीधा आ जाएगा माइनस सिक्सटी, ठीक है। तो will go with option number C. Next है हमारा question, question number twenty four, the clear sky appears blue. क्योंकि हमें अब देखो इसमें हिंदी में ही कोई वो दिक्कत नहीं है, हम लोगों को स्काई नीला क्यों नज़र आता है, तो इसका सीधा आंसर है कि जो वॉयलेट और ब्लू लाइट्स होती हैं वो ज़्यादा फैलती हैं और कलर्स के अलावा, मतलब वो स्कैटर्ड ज़्यादा होती हैं, ज़्यादा फैलती हैं, तो इसकी वजह से हम लोगों को वही नज़र आता है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ आ जाएगा कि what do we observe on pouring the acetic acid on red and blue litmus paper. Twenty fifth का हमारा है कि क्या होता है अगर हम एसिटिक एसिड को, जो सिरका होता है हमारे घर का, जिसको हम एसिटिक एसिड कहते हैं, उसको अगर हम ब्लू और रेड लिटमस पेपर में करें तो इसका सिंपल सा आंसर है ए, क्योंकि एसिड है तो लाल का लाल ही रहेगा, लेकिन नीला लिटमस जो है वो रेड में बदल जाएगा, तो हमारा सीधा आंसर आ जाएगा ए, ठीक है। छब्बीस है कि which of the following solution has a higher concentration of H plus ions, कि ये जो नीचे जितने भी ऑप्शन दिए हैं इसमें सबसे ज़्यादा जो एच प्लस आयन है वो किस में है। ये आपको मैंने क्लास में भी बताया था कि एच प्लस आयन सबसे ज़्यादा जो है वो स्ट्रॉन्ग एसिड में होते हैं, ठीक है ना। तो छब्बीस का हमारा आंसर आ जाएगा ए, क्योंकि एच सी एल जो है that is the strongest acid, सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है वो, ठीक है। फिर उसके बाद है सबसे ज़्यादा मतलब इन सब में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवेंथ है हमारा कि in the following practical set which of the following gas is emitted. अब देखो ट्वेंटी सेवेंथ में आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है कि एक मेटल का सैंपल दिया हुआ है, ठीक है, और गैस के बबल्स आ रहे हैं। तो ये हमारी जो गैस है, और आपको मालूम है कि जो मेटल्स होते हैं, जो धातुएँ होती हैं, वो कौन सी गैस निकालती हैं? हाइड्रोजन गैस। तो सीधा हमारा आंसर आएगा ट्वेंटी सेवन का ए, हाइड्रोजन गैस। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी एट्थ। ट्वेंटी एट्थ में उन्होंने बोला है कि नॉन मेटल्स जो हैं उनको हम लोग बर्तन बनाने में यूज़ नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? तो सबसे पहली बात यह है कि जो नॉन मेटल्स जो होते हैं, जो अधातु होती हैं, वो सुचालक नहीं होती विद्युत की और किसकी, ऊष्मा की। तो इसकी वजह से उसके जो है बर्तन नहीं बनाए जाते। तो हमारा ट्वेंटी एट्थ का ऑप्शन आ जाएगा D, which is the right answer. Twenty ninth का क्वेश्चन है, a body wanted to remove the grease stain from a shirt, so he used an X solution. Here X solution is what? हमें मतलब जैसे हम लोगों को ग्रीस का कोई हटाना हो, निशान हटाना हो, तो हम कौन सा uh, उसमें सॉल्यूशन यूज़ करेंगे? तो हमारा इसका आंसर आ जाएगा अमोनियम हाइड्रोक्साइड हम यूज़ करेंगे, जिससे कि हमारे ग्रीस के स्टेन चले जाएंगे, ठीक है। ट्वेंटी नाइन्थ के बाद हमारा आ जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी। थर्टी हमारा आ जाएगा ये। थर्टी हमारा क्वेश्चन है कि इलेक्ट्रॉन डॉट फॉर्मूला क्या है सोडियम का। तो आपको मालूम है कि सोडियम जो धातु है उसकी जो इलेक्ट्रॉनिक संरचना है दो आठ एक है, तो मतलब इसके लास्ट में एक इलेक्ट्रॉन है और एक इलेक्ट्रॉन वाला ऑप्शन हमारा आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्टी वन। थर्टी वन में हम लोगों को एजर्शन दी हुई है कि olfactory indicators are those whose colour changes in acidic and basic medium. कि ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स मतलब जो सूंघ के सूंघ के हम लोगों को इंडिकेटर्स, जैसे वनीला एसेंस हो गया या प्याज हो गया, आपको सूंघ के पता चल जाता है कि प्याज है। तो ऐसे लोगों को ऑल इंडिकेटर्स को, ऐसे सूचक को हम क्या कहते हैं, ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स कहते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में सुगंध वाले सूचक कहा जाता है, ठीक है। तो ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स वो होते हैं are those whose colour changes in acidic and basic medium, जिनका कलर चेंज हो जाता है एसिडिक मीडियम में भी और बेसिक मीडियम में भी, ठीक है। उसका रीज़न उन्होंने दिया हुआ है they react with acidic and basic solution, क्योंकि वो रिएक्ट करते हैं। तो हमारा इसका आंसर जो होगा वो डी रहेगा, क्योंकि दोनों चीज़ें गलत हैं। तो आपका आ जाएगा कि both assertion and reason are false, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आ जाएगा thirty second question. Thirty second question है कि corrosion of iron is a serious problem, मतलब जो जंग लगने की प्रक्रिया है वो एक सीरियस प्रॉब्लम है, वो तो है ही। Every year an enormous amount of money is spend to replace the damage iron, बहुत खर्चा होता है हमारा इसको ठीक करने में। तो ये हमारा जो है ये बिल्कुल सही है, रीज़न भी और एजर्शन भी। सो हम ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाता है थर्टी थर्ड क्वेश्चन, जिसमें लिखा है कि हीमोग्लोबिन जो है वो रेस्पिरेटरी पिगमेंट नहीं है, ठीक है। और जो रीज़न दिया है उन्होंने कि ये ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करती है, ऑक्सीजन को हमारी पूरी बॉडी में फैलाती है। तो थर्टी थ्री का हमारा डी आ जाएगा कि जो हमारा एजर्शन है, जो, जो हमारा एजर्शन है ये वाला, आ, वो थर्टी थर्ड का हमारा आ जाएगा डी, जिसका एजर्शन फॉल्स है लेकिन रीज़न जो है वो ठीक है, ठीक है ना। तो हमारा डी आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा थर्टी फोर्थ क्वेश्चन है आ, कि planets do not twinkle. Planet जो हैं वो ट्विंकल नहीं करते, पता है आपको। और उसका रीज़न है कि प्लैनेट्स के अंदर स्कैटरिंग का फिनोमिना नहीं होता, मतलब वो रोशनी को फैलाते नहीं हैं। तो हमारा इसका आंसर सी आ जाएगा, जिसमें एजर्शन तो ट्रू है लेकिन हमारा रीज़न गलत है। थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन आएगा हमारा कि कौन सा करेक्ट ऑर्डर बताता है कि एसिडिक स्ट्रेंथ मतलब अम्लीय शक्ति किसमें सबसे ज़्यादा है। तो थर्टी फिफ्थ का हमारा आंसर आ जाएगा बी, डी सॉरी डी, जिसमें कि जो हमारी अम्लीय शक्ति है वो कहाँ पे सबसे ज़्यादा किसमें है, इसमें, तो सबसे कम इसमें है। तो स्टार्ट इन्होंने इंक्रीजिंग ऑर्डर में करेक्ट ऑर्डर पूछा है एसिडिक स्ट्रेंथ का, तो ये हमारा जो आ जाएगा वो हमारा आंसर आ जाएगा थर्टी फिफ्थ का डी। सबसे कम अम्लीय पावर इसमें है ना, सबसे ज़्यादा H two S O four में है, ठीक है ना। तो ये इस ऑर्डर में चल रहा है, तो हमारा आंसर डी आएगा। चलिए अब हमारा थर्टी सिक्स क्वेश्चन आ जाता है कि which of the following about the reaction is correct. इसमें हम लोगों का कौन सा करेक्ट है, थर्टी सिक्स का हमारा आ जाएगा पहला कि जो लेड है, ये वाला जो लेड है ये, ये रिड्यूस हो रहा है, रिड्यूस मतलब इससे ऑक्सीजन हट रही है, हाँ तो ये बात सही कह रहा है ये। और उसके बाद हमारा आ जाएगा second, carbon dioxide is getting ioxide, नहीं ये ठीक नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीडाइज नहीं हो रही, ऑक्सीडाइज का मतलब होता है अपचयन, मतलब उसमें ऑक्सीजन जुड़ना, तो ये सही नहीं है। थर्ड हमारा है कि carbon is getting oxide, carbon में ऑक्सीजन जुड़ रही है, उसका अपचयन हो रहा है, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा, one and three are right, ठीक है। थर्टी सेवेंथ क्वेश्चन आएगा हमारा, the shape of the guard cells. आपको पता है ये स्टोमेटा होते हैं जिनको रंध्रक कहा जाता है, और इसके चारों तरफ दोनों तरफ वो होते हैं जिनको हम गार्ड सेल्स कहते हैं। ये मैंने कितनी बार छोटी क्लासेस में काफ़ी करवाया है, आप जब छोटी क्लास में थे तब आपको भी करवाया है। तो इसका हमारा मेन आ जाएगा कि the shape of the guard cell changes, क्यों चेंज होता है, क्योंकि उसके अंदर पानी भर जाता है ना। तो थर्टी सेवन का सी आ जाएगा कि amount of water in cells. फिर हमारा थर्टी एट्थ क्वेश्चन आएगा। थर्टी एट्थ क्वेश्चन हमारा है this is the functional unit of kidney. Kidney का हमारा फंक्शनल यूनिट, यूनिट क्या है? किडनी का हम, हमारा फंक्शनल यूनिट हमेशा नेफ्रॉन होता है। हिंदी में भी उसको नेफ्रॉन कहते हैं और इंग्लिश में भी उसको नेफ्रॉन कहते हैं, ठीक है।
थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन आएगा हमारा, the power of the combination of two lenses X Y is five D if the focal length of length X is fifteen centimetre. तो इसका फोकल लेंथ क्या होगा? ये मैंने ये हमारा इसका जो आंसर आएगा वो आएगा माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर। क्या आएगा? माइनस सिक्सटी। फॉर्मूला आपका वही लगेगा, पावर का जो लगता है P one plus P two, और उसकी जो फोकल लेंथ जो होती है वो उसकी रेसिप्रोकल होती है, उसे आप कैलकुलेट कर लेना। अगर नहीं कर पाए तब भी तो मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में भेज देना, मैं बता दूँगी, ठीक है। फिर है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी। फोर्टी हमारा आ रहा है कि और कॉन्वेक्स लेंस ये भी आपका सॉल्व करने वाला है, ये मैंने आपको अभी करवाया है कि इसका माइनस सिक्स आंसर आएगा, ठीक है ना। फोर्टी का भी करवाया था आपको, पच्चीस सेंटीमीटर एक की कॉन्वेक्स लेंस की फोकल लेंथ थी और कॉन्केव की ये थी, तो ये हमारा आ गया फोर्टी का सी पार्ट, ठीक है। तो ये आ जाएगा फोर्टी का सी पार्ट। फोर्टी वन का क्वेश्चन है, एक सेकेंड में, हाँ हमारा ये आ गया फोर्टी का सी पार्ट। उसके बाद हमारा फोर्टी फर्स्ट का पार्ट आ जाएगा कि oxygenated blood is pumped from heart to the rest of the body. आपको मैंने उस दिन भी बताया था कि जो ऑक्सीजन वाला ब्लड होता है वो अयोटा के थ्रू जो है वो पूरी बॉडी में जाता है, तो हमारा आंसर ए आ जाएगा। फोर्टी टू का आ जाएगा कि plants use the energy stored in ATP to accomplish the process of transportation of. Plant जो एनर्जी यूज़ करते हैं किस चीज़ में करते हैं, तो प्लांट्स अपनी जो एनर्जी यूज़ करते हैं वो फूड बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो हमारा ऑप्शन डी आ जाएगा। फोर्टी थर्ड का हमारा है कि लाइट रेज दी हुई हैं ए और बी और एक एक्स कंपोनेंट दिया हुआ है वो सी और डी में आ रहा है, तो ये पूछ रहे हैं कि द ऑप्टिकल कंपोनेंट मतलब जो ये एक्स है वो बेसिकली क्या है, तो ये हमारा आ जाएगा ए पार्ट कि ये एक कॉन्वेक्स कॉन्केव लेंस की तरह काम कर रहा है, ठीक है जी। तो ये हमारे कॉन्केव लेंस की तरह काम कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आ जाएगा फोर्टी फोर, कहाँ गया फोर्टी फोर, हाँ। Which of the following correctly shows the refraction, इनमें किसमें जो है आपको रिफ्रैक्शन दिख रही है, ठीक है, अपवर्तन दिख रहा है, तो ये हमारा आ जाएगा सी में। आप देख भी रहे हैं कि यहाँ से रे ऑफ लाइट जा, लाइट जाती है और यहाँ पे ये जा रही है, तो सी पार्ट जो है जिसमें हम लोगों को अपवर्तन साफ दिखाई दे रहा है। फोर्टी फाइव का हमारा है, ये भी सॉल्व करने वाला है कि an object is placed at a distance of दस centimetre from the convex mirror और फोकल लेंथ पंद्रह, तो हमें डिस्टेंस इसमें दस दिया हुआ है, ठीक है, और इसका जो फोकल लेंथ है वो हमारी कितनी दी हुई है, पंद्रह दी हुई है। तो पोजीशन ऑफ इमेज कैसे निकलेगी, ये हमारा आ जाएगा सिक्स सेंटीमीटर्स, सिक्स सेंटीमीटर्स आ जाएगा। आ, ये आप कैसे निकालेंगे, आपको इन्होंने फोकल लेंथ दी हुई है, ठीक है, डिस्टेंस दिया हुआ है, तो इसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा, मिरर फॉर्मूला लग जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा आ जाएगा answer six centimetres, one by V One by F is equal to one by V plus one by U का फॉर्मूला लगा के इसको निकालेंगे। फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स का है कि ये आपको दिए हुए हैं लाइट के पाथ दिए हुए हैं L one L two and L three. L one L two तो दिया नहीं है, एल वन ही दिया हुआ है, तो, तो क्वेश्चन ही कंप्लीट नहीं है। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन में स्विच ओवर करेंगे कि फोर्टी सेवन क्वेश्चन कि the magnification of concave mirror is minus one. Magnification आपको मालूम है जिस क्या होता है, जिससे कि जो हमारा फॉर्मूला होता है M is equal to H two by H one वाला, ये वाला जो फॉर्मूला होता है वो हमारा मैग्नीफिकेशन का फॉर्मूला कहलाता है। ये हम लोगों ने करा हुआ है। तो अब इसका मतलब क्या है, इन्होंने पूछा है कि मैग्नीफिकेशन माइनस वन है, इसका मतलब क्या है कि पहला इन्होंने दिया है कि object must be at the focus of the concave mirror, कि जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पर है, फोकस पे है। दूसरा, जो इसकी इमेज बनी है वो वर्चुअल है, वर्चुअल मतलब पर्दे पे उतारी नहीं जा सकती, और इमेज फॉर्म्ड इज इरेक्ट, सीधी है, या नन ऑफ दीज. तो हमारा इसका आंसर आ जाएगा नन ऑफ दीज, डी आ जाएगा। फोर्टी एट का हमारा है which of the following is non ductile. Non ductile मतलब इसको तारों के रूप में क्यों नहीं किया जा सकता, तो ब्रोमीन को नहीं किया जा सकता, ये टूट जाता है। तो फोर्टी एट का हमारा डी आ जाएगा। फिर हमारा आ जाएगा forty ninth question. Forty ninth question हमारा है the current order of increasing reactivity of metal is. अब देखो ये पी मेटल, पी धातु तुम्हें दी हुई है, इसमें उन्होंने बताया है कि पानी के साथ रिएक्ट नहीं करती, स्टीम के साथ हल्का हल्का करती है। क्यू जो है वो पानी के साथ हल्का हल्का रिएक्ट करती है, माइल्ड मतलब होता है थोड़ा, और विग्रस मतलब होता है बहुत तेज़, वेरी स्लो तुम्हें मतलब मालूम है बहुत हल्का, और विग्रस का ये। तो इसका जो हमारा आंसर आएगा वो ए पार्ट आएगा कि जो सबसे ज़्यादा धातु की मतलब इसमें अभिक्रियाशीलता है उसके हिसाब से आ, सबसे ज़्यादा जो है वो एस है, फिर हमारी क्यू है, फिर आर है, पी है। तो ये हम लोगों को इंक्रीजिंग ऑर्डर में करनी है, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। फिर हमारा फिफ्टियथ क्वेश्चन आएगा, which metal is indicated by R. इसमें जो आर है वो कौन सा है, आपको मालूम है आर जो होता है वो पानी के साथ कम रिएक्शन करता है और स्टीम के साथ एकदम ज़ोर से रिएक्शन करता है, ठीक है ना। तो ये मैग्नीशियम धातु है जो ये आएगी। अब उसके बाद आ जाएगा fifty first question. Fifty first question है कि which metal can replace R from its salt solution. तो फिफ्टी फर्स्ट का हमारा डी आ जाएगा। डी किस लिए आएगा, क्योंकि जो ये हमारा बी और सी हैं, ये दोनों जो हैं वो बहुत आ, मतलब रिएक्टिव हैं, मतलब आ, जो कौन सा मेटल जो है वो डिस्प्लेस करता है, जो ज़्यादा रिएक्टिव होता है, तो ज़्यादा रिएक्टिव कौन से हैं, ये वाले दोनों हैं बी और सी, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर आ जाएगा फिफ्टी फर्स्ट का डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा fifty second question, which metal is likely to be displace by R. तो कौन सा, कौन सी धातु है जो कि आर से डिस्प्लेस हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें हमारा आ जाएगा फिफ्टी टू का ए पार्ट कि जो पी है, क्योंकि पी जो है वो इससे कम रिएक्टिव है, वो पहले भी रिएक्ट नहीं कर रही देखो, और ऑब्वियसली इससे, अ, कम रिएक्टिव है तो ये हमारी धातु पहले आ जाएगी। तो will go with the option number fifty two का ए, ठीक है। नेक्स्ट अभी, अ, ये हमारा आ जाएगा फिफ्टी थ्री क्वेश्चन आ जाएगा। ये तुम्हें पूरा का पूरा यहाँ पे पैराग्राफ दिया हुआ है जो मैं एक बार समझा देती हूँ कि डाइजेशन एक, अ, मतलब जो पचाना है खाना वो एक कैटाबॉलिक प्रोसेस है, मतलब तोड़ने की प्रक्रिया है, जिसमें जो बड़े पदार्थ हैं वो छोटे-छोटे टुकड़ों में बट जाते हैं और उसमें कुछ एंजाइम्स की भी ज़रूरत होती है। और ह्यूमन बींग्स में मतलब मनुष्यों में the process of intake of essential nutrients in the form of food takes place to an entire system in human includes alimentary canal and its associated digestive glands. आपको मालूम है कि पूरी की पूरी एलिमेंट्री कैनाल मतलब मुंह से लेकर हमारे एनस तक का जो सारा पार्ट आता है वो हमारा भाग आ जाता है, और उसके साथ जो डाइजेस्टिव ग्लैंड्स होती हैं मतलब जैसे लिवर हो गया, वो भी हमारे डाइजेशन में पच-, पाचन में, अ, वो होती हैं, हेल्पफुल होती हैं। तो इन्होंने ये पूछा है कि the alimentary canal is a बताया है कि alimentary canal is a muscular coiled tubular structure. Alimentary canal एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होती है जो नौ मीटर की लेंथ की होती है और ये मुंह से शुरू होती है और एनस पे एंड होती है, जैसे मैंने आपको बताया। और उसमें अलग-अलग भाग आ जाते हैं, जैसे मैंने आपको क्लास में करवाया है। पहले मुंह आ जाता है, फिर फूड पाइप आ जाती है, पेट आ जाता है, छोटी आंत आ जाती है, बड़ी आंत आ जाती है। और उसके साथ बहुत सारी चीज़ें भी जुड़ी होती हैं, जैसे कि सलाइवरी अमाइलेज जो हमारे मुंह में होता है वो एक तरह का ग्लैंड होता है, मतलब सिक्रीशन करता है, वो क्या निकालता है, सलाइवा निकाला है, थूक निकालता है। लिवर एक ग्लैंड मैंने जैसे अभी आपको बताया, पैंक्रियाज जो है जो इंसुलिन निकालता है। तो ये आपको एक जनरल नॉलेज उन्होंने दी हुई है। अब इसके बाद वो आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि, अ, in which of the following organ, following organ is digested, मतलब ये जो इनमें से कौन सा ऐसा है जिसमें कि डाइजेशन प्रक्रिया, अ, होती है। तो ये हमारा आ जाएगा डी पार्ट, अ, हमारे पेट में और छोटी आंत में होती है। फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन है, which of the following is the final product of digestion. Last में क्या होता है, हमारे फाइनल प्रोडक्ट क्या होता है, खाना अगर हजम हो जाता है तो, तो ये हमारा बी आ जाएगा। खासकर अगर प्रोटीन जो होती है वो अमाइनो एसिड में बदलती है, क्योंकि प्रोटीन चेन होती है अमाइनो एसिड की। फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन आ जाएगा, what are peristaltic movements. Peristaltic movement क्या होती है, जो हमारी बॉडी के अंदर जितने भी, अ, पाचन के लिए मूवमेंट्स चल रही होती है उनको हम पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट्स कहते हैं। और इसका हमारा जो आ जाता है वो इसका मतलब ये होता है कि ये खाना मतलब कॉन्ट्रैक्शन हो रही है। कॉन्ट्रैक्शन मतलब सिकुड़ना, मैंने आपको क्लास में भी बताया था। हमारी बॉडी में दो प्रक्रियाएं होती हैं, संकुचन और फैलान, मतलब फैलाव होना और सिकुड़ना, सिकुड़ना फैलाना, सिकुड़ना फैलाना। तो इसी की वजह से हमारी बॉडी में ये जो मूवमेंट्स होती हैं।
फिर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन कि इनमें से कौन सा एंजाइम है जो कि सलाइवा में, थूक में प्रेजेंट है, तो अमाइलेस प्रेजेंट होता है इसमें, तो फिफ्टी सिक्स का ए आ जाएगा। फिर हमारा आ जाएगा fifty seventh question. Fifty seventh question है हमारा कि फोकल लेंथ कॉन्वेक्स लेंस की क्या है। कॉन्वेक्स लेंस है और फोकल लेंथ पूछी है तो ऑब्वियसली प्लस में ही होगी, बाकी सारे नेगेटिव हैं, तो हमारा आंसर नंबर डी आ जाएगा। फिफ्टी एट हमारा आएगा in the table which observation is wrong, हमारा फिफ्टी एट का डी पार्ट आ जाएगा, सीरियल नंबर जो छः है वो गलत है हमारा। फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन आ जाएगा, एक कॉन्वेक्स लेंस को फोकस करने के लिए, मतलब सनलाइट को फोकस करा है एक पेपर पर, तो where the paper should be place so that it catches fire, कहाँ भी पेपर को रखो जिससे कि उसमें आग लग जाए, और ऐसा होता है, मैंने बच्चों को करके दिखाया हुआ है जब कोरोना नहीं था और जब <laughs> खैर एनीवेज आपको भी दिखा दूँगी, ऑफ कोर्स हम लोग मिलेंगे अभी जल्दी। तो ये हमारा आ जाएगा फिफ्टी नाइन्थ का हमारा सी पार्ट आ जाएगा कि फोकस एक ऐसी जगह है जहाँ पे सारी लाइट्स, सनलाइट अगर वो फोकस होती है तो वो पेपर जल तक जाता है। सिक्सटी क्वेश्चन आ जाएगा कि अप्रॉक्सीमेट वैल्यू क्या है मैग्नीफिकेशन की सीरियल नंबर फोर की, तो हमारी जो अप्रॉक्सीमेट वैल्यू है सीरियल नंबर फोर की क्या है, माइनस थ्री, ठीक है, सिक्सटी है और ट्वेंटी है तो ऑब्वियसली माइनस थ्री होगा, सिक्सटी बाई माइनस ट्वेंटी, तो टू थ्री ज़ा सिक्स, तो माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा था sample paper sixteen. Next sample paper के साथ मिलते हैं जल्दी, ठीक है, तब तक तैयारी करते रहिए। All the best, take care, bye bye.